नमस्कार, एक बार फिर से मैं आप सभी के सामने उपस्थित हूँ बेहद महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। आज हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश के बारे में, क्योंकि उत्तर प्रदेश में एक नए जिले का गठन किया जा रहा है। ये उत्तर प्रदेश का छिहत्तरवां जिला होने वाला है और इसका नाम फरेंदा रखने की बात कही जा रही है। आखिर क्यों जरूरत पड़ी उत्तर प्रदेश में नए जिले की, तो उसके बारे में भी बात करेंगे। ये जो जिला है आपका, ये नेपाल की सीमा से सटा हुआ है। यदि आपको पता हो तो वर्तमान में यूपी में पचहत्तर जिले हैं और अठारह मंडल हैं। चलिए वीडियो में देखते हैं कि और कौन सी महत्वपूर्ण बातें हैं और यहाँ पर योगी सरकार ने ये फैसला आखिर क्यों लिया है कि उन्हें छिहत्तरवां जिला बनाना है। उनका कहना है कि उत्तर प्रदेश में ये जो नेपाल से सटा वाला इलाका है, इससे जासूसी करी जा रही है और वो जो क्षेत्र है बहुत ही ज्यादा पिछड़ा है, उसकी तरफ कोई ध्यान नहीं देता है और ना ही वहां पर कोई आपकी फोर्सेज या ये सारी चीजें हैं। तो नेपाल बॉर्डर से इलीगली जो चीजें हैं वो बहुत ज्यादा यूपी में हो रही हैं। इसी वजह से अगर हमें इसे टैकल करना है तो फरेंदा नाम का ये जो नया जिला है ये बनाना आवश्यक हो जाता है। तो इसी के बारे में डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं आज हम। मेरा नाम है प्राची मिश्रा और SANSKRITI IAS के इस प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा, लेकिन इससे पहले आपके लिए एक सूचना भी है। सूचना क्या है भाई, तो SANSKRITI IAS आप सभी के लिए नवरात्रि के शुभ अवसर पर 75% का डिस्काउंट लाया है। ये जो आपका ऑफर है ये 10 अक्टूबर तक ही वैलिड था, यानी कि कल ये ऑफर खत्म हो जाएगा। तो जो भी बच्चे प्रिपरेशन का सोच रहे हैं या तैयारी करना चाहते हैं तो जल्द से जल्द आप एडमिशन ले लें, क्योंकि ऑफर ये कल आपका एंड होने वाला है। इसमें आपको ये सारे कोर्सेज उपलब्ध होने वाले हैं UPSC एंड पीसीएस के। अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमारे नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं nine triple five one two four one two four. आ जाते हैं अब अपनी न्यूज पर। न्यूज क्या है, यूपी में छिहत्तरवां जिला बनाने की तैयारी, नेपाल से सटा ये कस्बा क्यों जनपद बनाना चाहती है योगी सरकार, इसके बारे में बात करेंगे। तो जैसे मैंने बताया, जनपद बनाने की बहुत ही एक मेन वजह जो यहाँ पर है वो ये है घुसपैठ बहुत ज्यादा हो रही, इलीगली चीजें हो रही और स्ट्रेटेजिकली तौर पर ये जो एरिया है वो यूपी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है और इंडिया के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि इसका बॉर्डर नेपाल से सटता है, उधर से चाइना इंटरफेरेंस कर रहा है। चलो आगे बढ़ लेते हैं। तो योगी सरकार उत्तर प्रदेश में एक जनपद और बढ़ाने की तैयारी कर रही है। इस नए जिले का नाम अभी जो संभावित रखने की बात कही जा रही है वो है फरेंदा, लेकिन आगे इसका जो नाम रखा जाएगा वो वीर बहादुर सिंह जनपद रखने की बात कही जा रही है। आगे बात करते हैं कि ये किन दो जिलों को काट करके बनाया जाएगा। तो ये आपके गोरखपुर और महाराजगंज जिलों के कुल जो कुछ तहसीलें हैं उनको जोड़ करके बनाने की बात कही जा रही है। इसमें दो जिलों को आपको काटा जाएगा, गोरखपुर और महाराजगंज। ठीक है, आगे आ जाते हैं।
महत्वपूर्ण बिंदु क्या हो जाते हैं, आखिर क्यों जरूरत पड़ी, ये हमें यहाँ पता चलेगा। देखिए, उत्तर प्रदेश का यह कस्बा नेपाल की सीमा से सटा हुआ है और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज हो जाती है। आगे बात करें, इसी इलाके से लोग नेपाल में प्रवेश करते हैं और थोड़ी दूर पर ही एक छोटा सा एयरपोर्ट है जहां से अलग-अलग देशों के लिए विमान मिलते हैं। यानी कि अगर कोई इलीगली स्मगलिंग करना चाहे यहाँ से तो आसानी से कर सकता है, क्योंकि यहाँ नेपाल बॉर्डर आप जाइए, उसको क्रॉस करिए, थोड़ी दूर पर एयरपोर्ट है और वहां से आपको बहुत जगह के लिए फ्लाइट्स मिलती है, तो आसानी से लोग यहाँ से भाग भी सकते हैं। कुछ भगोड़े हैं जिन्होंने वो रास्ता बना रखा होगा भाई कि मुझे यहाँ से भागना है, ठीक है, तो ऐसा ही होता भी था। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ लंबे समय से इस क्षेत्र के विकास के लिए इसे जिले में तब्दील करने की बात कर रहे थे। सामरिक दृष्टि से भी ये कस्बा काफी महत्वपूर्ण है। जैसे मतलब कि स्ट्रेटेजिकली तौर पर देखा जाए तो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि इस इलाके में पाकिस्तान और चीन से गुप्तचर गतिविधियों की आशंका हमेशा बनी रहती है। क्योंकि मैंने बताया ना, बहुत जल्दी आसान है भागना, प्रवेश करना भी आसान है, तो इसी वजह से यहाँ पर घुसपैठ होती रहती है, जासूसी होती रहती है भारत की। यही वजह है कि योगी सरकार इस कस्बे को क्या करना चाहती है, जिला बनाना चाहती है। और जब जिला बना दिया जाएगा तो क्या होगा, इसका विकास भी होगा। इसके लिए इन्होंने एक प्रपत्र जारी किया था जिसमें ये सारी बातें कही गई थी कि हम एक नया जिला बनाना चाहते हैं। गोरखपुर प्रशासन को यह पत्र भेजा गया था, उसमें सारी संभावित चीजें लिख दी गई थी। आगे आते हैं, फरेंदा जिले पर एक नजर डाल लेते हैं जो नया बनने वाला है। देखिए, महाराजगंज के फरेंदा को आनंद नगर भी हम कहते हैं और ये नगर पंचायत है यहाँ की, इस कारण यह तहसील का दर्जा भी रखती है। आगे बात करें, यह जिला नेपाल से सटा होने के कारण बेहद खास है, क्योंकि यहाँ पर जो कस्बा है वो सरकार के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है ये वाला। यहाँ एक रेलवे स्टेशन भी है जिसे आनंद नगर जंक्शन के नाम से जाना जाता है और रेलवे लाइन यहाँ पर नौतनवा भी जाती है। यहाँ से दिल्ली के लिए आपको जो है ट्रेन मिल जाएगी, जयपुर के लिए और बड़े-बड़े शहरों के लिए यहाँ से आपको ट्रेन मिलती है। ये तहसील महाराजगंज की प्रमुख तहसीलों में से एक हो जाती है। जिला कैसे बनता है यदि ये देखा जाए तो, अगर हमें नया जिला बनाना है कहीं पर तो कैसे बनाया जाएगा, तो इसके लिए सरकार क्या करती है, जो राज्य सरकार की ओर से एक अधिसूचना जारी की जाती है, जो अभी मैंने आपको पीछे दिखाया ना कि इस तरीके से एक अधिसूचना जारी की गई थी जिसमें बोला गया था ये सारी चीजें, ठीक है। फिर उसके बाद ये राज्यपाल के पास जाता है मंजूरी के लिए। राज्यपाल जब मंजूरी दे देता है तो फिर आपका ये नया जिला बन जाता है। इसके बीच में बहुत सारा प्रोसेस होता है, लाइक उसकी सीमा देखी जाती है, कितनी तहसील होनी चाहिए, कोई भी अगर नया आपका जिला बन रहा है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, राज्य मतलब जिले की बात करेंगे, शायद मैंने पीछे गलती से राज्य बोल दिया है। तो यदि कोई आपका नया जिला बन रहा है तो उसमें मिनिमम तीन तहसीलें होनी चाहिए, ये कहा जाता है। अगर जिला बनाना है तो उसमें तीन तहसीलें मिनिमम आवश्यक हैं। तो वो तीन तहसीलें हैं या नहीं है, फिर किसकी किसकी नियुक्ति की जाएगी, नए डीएम, एसडीएम, डीआईजी, वीआईजी, ये सारी चीजें जो है ये सब पहले देखा जाता है, प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन होता है, देन उसके बाद आपका ये नया जिला बन जाता है। आगे आ जाते हैं, 1989 में महाराजगंज आपका नया जिला बनाया गया था, क्योंकि इसी से कट रहा है तो महाराजगंज के बारे में जानना जरूरी है। तो 2 अक्टूबर 1989 को गोरखपुर को तोड़ करके आपका ये महाराजगंज बना था। महाराजगंज की तहसील में चार आपकी तहसीलें आती हैं, सदर, निचनौला, फरेंदा और नौतनवा, ये आपकी चार तहसीलें हैं। अब फरेंदा और नौतनवा को मिलाकर के नया जिला बनाने की तैयारी की जा रही है। ऐसे में अब इसमें यहाँ पर सिर्फ दो तहसील रह जाएंगी। नियमों के अनुसार नए जिले के निर्माण के लिए तीन तहसीलें होना बेहद आवश्यक है, क्योंकि ये नियम कहता है। ठीक है, नया जिला बनाने की प्रक्रिया क्या है, देखिए यही मैं आपको बता रही थी कि प्रोसेस थोड़ा सा लंबा है। प्रोसेस ये है कि सबसे पहले नया जिला बनाने के लिए राज्य सरकार क्या करती है, स्थानीय प्रशासन को नोटिस भेजती है, जो अभी भेज दिया गया है। इसके बाद जिला बनाने का निर्णय लिया जाता है कि हाँ कैसे बनाया जाएगा, उसकी सीमा क्या होगी, कैसे निर्धारित की जाएगी, ये सारी चीजें। ठीक है, इसके बाद राज्य सरकार की ओर से बिल ला करके राजपत्र में इसकी अधिसूचना जारी की जाती है। इसमें जिलों की स्पष्ट सीमाएं होती हैं, स्पष्ट सीमाएं होना बहुत जरूरी है, वरना विवाद हमेशा बना रहता है। ठीक है, इसके बाद राज्य सरकार इसे स्वीकृति के लिए कहाँ भेजेगी, राज्यपाल के पास भेजेगी और राज्यपाल नए जिले की स्वीकृति प्रदान करता है और इसके बाद आपका नया जिला अस्तित्व में आ जाता है। जैसे ही आपका नया जिला बनता है, सबसे पहले तैनाती की जाती है आपके डीएम, एसपी और एसएसपी की, फिर वहां पर आपके शिक्षा अधिकारी और ये सारे लोग जो हैं वो तैनात होते हैं। अब यूपी पर एक जल्दी से नजर डाल लेते हैं कि भाई क्या-क्या यहाँ पर अभी तक है। संभल यूपी का सबसे नया जिला है, ठीक है, सबसे बड़े क्षेत्रफल की यदि बात करें तो लखीमपुर हो जाता है, सबसे बड़ा जिला हो जाता है। ए ट्वेंटी सिक्स यहाँ पर सामुदायिक विकास खंड है, सत्रह नगर निगम है, पांच विशेष क्षेत्र विकास प्राधिकरण है, अट्ठावन हजार से अधिक ग्राम पंचायतें हैं यूपी में। उत्तर प्रदेश में वर्तमान में पचहत्तर जिले हैं, अब छिहत्तरवें होने वाले हैं। दो सौ नगर परिषद पालिकाएं हैं, पाँच सौ छियालीस नगर पंचायतें हैं और पचहत्तर जिला पंचायतें हैं। मंडल की बात करें तो अट्ठारह मंडल हो जाते हैं और सबसे बड़ा मंडल कौन सा है, लखनऊ आपका सबसे बड़ा मंडल हो जाता है। तो इस प्रकार से यूपी आपको पूरा समझ में आ गया होगा। आगे आ जाते हैं, यूपी में संभल सबसे नया जिला था आपका, ठीक है, तो टोटल पचहत्तर जिले हैं। सबसे नवीनतम जिला संभल अट्ठाईस सितंबर दो हज़ार ग्यारह को बनाया गया था। ए ट्वेंटी सिक्स सामुदायिक विकास खंड है, दो सौ नगर पालिकाएं हैं, सत्रह नगर निगम, पांच विशेष क्षेत्र प्राधिकरण, पाँच सौ छियालीस नगर पंचायत, पचहत्तर जिला है और इनकी संख्या यदि ग्राम पंचायतों की बात करें तो अट्ठावन हजार है। यूपी का सबसे बड़ा और छोटा जिला भी देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो यूपी का सबसे बड़ा जिला लखीमपुर खीरी हो जाता है। सबसे छोटे की बात करें तो भदोही हो जाता है। यूपी में सबसे ज्यादा आबादी वाला जिला प्रयागराज हो जाता है। यूपी का सबसे बड़ा मंडल लखनऊ मंडल हो जाता है। सबसे छोटे मंडल की बात करें तो बस्ती हो जाता है और यूपी में कुल आपके अठारह मंडल हो जाते हैं। तो ये थी न्यूज जो हमने डिस्कस करी यूपी को लेकर के। आई होप आपको समझ में आई होगी। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें and thank you so much.